नमस्कार मैं हूँ एंश्यता प्रियंक गांधी नमाज पढ़ती है या नहीं इसका सबूत तो समर्ती ईरानी नहीं दे पाई लेकिन यह समूची दुनिया ने देख लिया कि समर्ती ईरानी खुद तरगहापर चादर भी चड़ाती हैं और सजदा भी परती है प्रियंका गांधी नमाज पढ़ती हैं ये बयान देकर एक बार फिर स्मृती इरानी घिर गई और बीजेपी की भी फजीहत करवा दी इतनी बार गलत सावित होने के बाद भी केंद्रे मंत्री स्मृती इरानी अपनी आदत नहीं छोड़ रही है बिना कुछ सोचे समझे बसपूद परती है और कुछ भी बोल देती है हाला कि इसके पीछे शायद उनकी मंशा आला कमान को खुश करने की होती है लेकिन उनके पैतरे उल्टे पढ़ जाते है अब इसमृती ने प्रियंका को घेड़ने की कोशिश की थी लेकिन सोचल मीडिया ऐसी चीज है ना इस पर सब कुछ रहता है बलही आपके दिमाग से कोई बात क्यों न निकल गई हो अब ऐसा ही इरानी जी के साथ हो गया उन्होंने दावा किया था कि प्रियंका को तो उन्होंने नमाज पढ़ते देखा है तो सोचल मीडिया पर तमाम तस्वीरे वाइरल होने लगी जिसमें स्मृती इरानी ही अजमेर शरीफ के लिए चादर भेट करते दिख गई वैसे आपको समझ तो आही गया होगा कि इरानी जी ने अब क्या कारणावा कर दिया है लेकिन फिर भी विस्तार से बता देते हैं देखिए कि इन दिनों करनाटक चुनाव को लेकर बीजेपी और कॉंग्रेस के बीच जबरदस्त जुवानी जंग देखने को मिल रही है आप शिप कुमार के इस वादे ने बीजेपी के धार में कार्ड को कमजोर कर दिया आपको याद होगा कॉंग्रेस ने अपने घोशना पत्र में बजरंग दल और पीएफाई जैसे संगठनों को बैंड करने का वादा किया था जिस पर बीजेपी ने खूब हंगामा मचाया और इसे बजरंग वली से जोड दिया था इसके बाद कॉंग्रेस ने मामले को संभालते हुए हनुमान मंदिरों का जीरोधार करवाने की बात की तो बीजेपी बेचैन हो उठी जिसके बाद आगे आई बीजेपी की फाय ब्राइंड नेता इसम्रती रानी उन्होंने नमास पढ़ने वाले कभी मूर्ती पूजा नहीं करते फिर क्या था सोचल मीडिया पर इसम्रती एक बार फिर ट्रोल हो गई लोगों ने कहना शुरू कर दिया कि अगर इसम्रती इन तस्वीरों को देख लेती या उन्हें यहीं तस्वीर याद होती तो वह ऐसा बयान हरग कुछ वीडियो और तस्वीरे वारेल हो रही है जिसमें प्रियम नरेंदर मोदी बहादुर शाह जफर की मजार पर दुआ मांगने वाले वक्त मौजूद दिख रहे हैं यह तस्वीर और वीडियो 2017 की हैं सिर्फ यहीं नहीं यह तो अभी शुरूआत है मोदी दाउद बोर मोदी के साथ हैं और अजमेश शरीफ के लिए चादर भेट करते दिख रही हैं और खास बात यह है कि यह तस्वीर ज्यादा पुरानी नहीं है यह तो जनवरी 2023 की ही है इसके अलावा केंदरी मंत्री प्यूश गोयल ने तो दावा किया था कि वो खुद रोज सुभा अब इन तस्वीरों के सामने आने के बाद इसमृती इरानी से सवाल पूछे जा रहे हैं कि पी ए मोदी आपकी पार्टी के मंत्री और आप खुद मुस्लिम समुदाय के कारिकरमों में जाते हैं आपके मंत्री कलमा पढ़ते हैं तो आप मोर्ती पूजा कैसे कर सकते हैं या अंग्रेश भारत जोड़ो यात्रा निकाल रही थी उस समय स्मृती इरानी ने बड़े ही विश्वास के साथ दावा कर दिया था कि राहुल गांधी ने स्वामी विवेका नंद को नमन नहीं किया उन्होंने कहा था कि अगर कन्या कुमारी से यात्रा शुरू की गई थी त इसका वीडियो भी कॉंग्रेश ने अपने आधिकारिक टुटर हैंडल और दूसरे मीडिया माध्यमों से साजा किया था इतना ही नहीं कॉंग्रेश नेताओने स्मृती इरानी पर जम का निशाना भी सादा था यानि स्मृती इरानी की तथ्थे हीन आरोप लगाने की आद राश्ट के इतिहास में ये पहली बार हुआ है कि गांधी परिवार का कोई बेटा खुले तोर पर कहता है कि भारत में दुशकर्म करो जबकि राहुल गांधी ने तो ऐसा कुछ कहा ही नहीं था बलकि उन्होंने तो भारत में लगातार हो रही दुशकर्म की घटनाओं पर सरकार से नाराजगी जताते हुए कहा था आप जहां भी देखते हैं उस देश में जहां नरेंदर मोदी ने मेक इन इंडिया कहा था अब आप जहां भी देखते हैं मेक इन इंडिया नहीं बलकि रेप इन इंडिया दिखता है इस्मृती के इस तथ ही नारोप पर भी खूब किरकिरी हुई थी लेकिन आदत से मजबूर इस्मृती इरानी बार बार कॉंग्रेस पर ऐसे ही आरोप लगाती है और कॉंग्रेस इस्मृती इरानी को जूटा साबित कर देती है लेकिन इस बार तो जनता नहीं स्मृति को घेर लिया इतना ही नहीं ट्विटर पर एक और तस्वीर वाइरल हो रही है जो अमेठी की है और इसमें प्रियंका गांधी को मुसलिम समुदाई के लोगों के साथ देखा जा सकता है लेकिन वो नमाज नहीं पढ़ रही है बलकि द इस बद बन जाती है इस वीडियो में इतना ही आपसे निरोध है कि यूट्यूब पर हमारे चैनल आटिकल 19 इंडिया को सब्सक्राइब कीजिए फेस्बुक पर लाइक कीजिए और कॉमेंट करके बताईए आपको हमारे ये वीडियो कैसा लगा आने वाले दिनों में हम और किन मुद्दों पर वीडियो बनाए ये भी जरूर बताईएगा ट्विटर है आटिकल 19 इंडिया इसको भी फॉलू कर लिजे